रेतीबंदर ब्रिज से खाड़ी में गिरा कंटेनर, बोट के जरिए चालक को खाड़ी से निकाला गया बाहर। कंटेनर को खाड़ी से निकालने का प्रयास जारी।
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. Kharegaon Toll Naka के पास Nashik mahamarg Bridge से एक कंटेनर खाड़ी में गिर गया। यह हादसा सुबह साढ़े पाँच बजे के आसपास हुआ है। ब्रिज की तस्वीरें देख सकते हैं कि कंटेनर कैसे ब्रिज पर बने डिवाइडर को तोड़ते हुए खाड़ी में गिर गया है। जरा सोचिए कि जब ये कंटेनर खाड़ी में गिरा होगा उस वक्त कितना भयानक मंजर रहा होगा। कंटेनर number M H zero four H Y eight six nine one, इसके मालिक का नाम है राजेंद्र घोरपड़े। गनीमत ये रही कि कंटेनर चालक रमेश पांडे की इस हादसे में जान बच गई है, मगर कंटेनर खाड़ी में डूब गया है। कंटेनर भिवंडी से नवाशेवा की तरफ जा रहा था और रेती बंदर नासिक महामार्ग पर इस ब्रिज पर जैसे ही पहुंचा, चालक रमेश पांडे का संतुलन बिगड़ गया और ब्रिज से डिवाइडर तोड़ते हुए सीधा कंटेनर खाड़ी में जा गिरा। हादसे की सूचना मिलते ही आपत्ति व्यवस्थापन, दमकल विभाग और पुलिस मौके पर पहुंच गई और तत्काल बोट के जरिए चालक रमेश पांडे को खाड़ी से बाहर निकाल लिया गया और उसे ठाणे के परम हॉस्पिटल में भर्ती किया गया है, जहां चालक की हालत ठीक बताई जा रही है। मगर कंटेनर इस खाड़ी में डूब गया है। बताया जा रहा है कि कंटेनर में काफ़ी माल था, जिसकी वजह से ये कंटेनर खाड़ी में डूब गया है और कंटेनर को निकालने का प्रयास जारी है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.